Hello friends, welcome back to my channel. तो अभी कुछ दिनों से मेरा एग्ज़ाम चल रहा था, जिसकी वजह से मैं आप लोगों के कमेंट का भी रिप्लाई नहीं दे पा रही थी और आप जो टॉपिक्स बोल रहे थे उसका नोट्स भी आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पा रही थी। तो आज मैं tabulation का नोट्स शेयर करने वाली हूँ। ये MSc third semester subject immunology के फोर्थ यूनिट का टॉपिक है। इससे पहले भी मैंने tabulation का एक नोट शेयर किया हुआ है, तो अगर आप लोगों को वो समझ में नहीं आता है तो आप ये नोट्स फॉलो कर सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग साइनॉप्सिस से स्टार्ट करते हैं। साइनॉप्सिस में है introduction, tabulation, major organ formation, जिसमें पहला है नोटोजेनेसिस, सेकंड है न्यूरोजेनेसिस, थर्ड है मीजोजेनेसिस और फोर्थ है एंटेरोजेनेसिस। फिर है कंक्लूजन और लास्ट में है रेफरेंस। तो हम लोग इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करेंगे। ऐसी प्रोसेस जिसमें ट्यूब को बनाया जाता है या फिर शेप दिया जाता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, tabulation. मेम्ब्रेन ऑर्गेनाइजेशन के फलस्वरूप टेबुलर प्रोजेक्शन का फॉर्मेशन होता है। यह अंदर की ओर या बाहर की ओर हो सकता है। जो थ्री जर्म लेयर होता है, एक्टोडर्म, मीजोडर्म एंड एंडोडर्म, ये ओवरलैपिंग होकर फ्लैट डिस्क बनाता है। अपर लेयर जो है वो एक्टोडर्म से सेंट्रल इनर ईयर और outer most layer of skin, peripheral nervous system, eye और कई सारे कनेक्टिव टिश्यू का फॉर्मेशन होता है। और मिडिल लेयर मीजोडर्म से हार्ट और circulatory system, bones, muscles and kidney का फॉर्मेशन होता है। इनर लेयर एंडोडर्म से लंग्स, इंटेस्टाइन, थायराइड, पेनक्रियास और गाल ब्लैडर का फॉर्मेशन होता है। tabulation देखते हैं। ऑर्गेनोजेनेसिस की पहली अवस्था में जर्मिनल लेयर डिवाइड होकर ग्रुप्स ऑफ सेल बनाता है, जिसे प्राइमरी ऑर्गन रूडिमेंट्स कहते हैं। यही प्रोसेस tabulation कहलाती है। सेकेंड फेज में प्राइमरी ऑर्गन रूडिमेंट फिर से डिवाइड होकर सेकेंड ऑर्गन रूडिमेंट बनाता है। ये फिर से डिफ्रेंशिएट होकर स्पेसिफिक ऑर्गन बनाता है। tabulation की प्रक्रिया में जो मेजर ऑर्गन फॉर्मिंग एरिया होते हैं उनमें निम्न प्रोसेस होते हैं। पहला होता है नोटोजेनेसिस, सेकंड है न्यूरोजेनेसिस, थर्ड है मीजोजेनेसिस और फोर्थ है एंटेरोजेनेसिस। तो हम लोग पहला देखेंगे नोटोजेनेसिस। नोटोजेनेसिस में नोटोकॉर्ड का फॉर्मेशन होता है, जो नोटोकॉर्ड के फॉर्मिंग सेल प्रिमिटिव स्टिक के हैंसन नोड में होती है। फर्स्ट स्टेप में हैंसन नोड एंटीरियर से पोस्टीरियर की ओर कनेक्ट होने लगती है और उसके पश्चात सेकेंड स्टेप में हैंसन नोड के सिकुड़नों के साथ नोटोकॉर्ड आगे से पीछे की ओर लंबी होती जाती है। नोटोकॉर्ड साइज में इंक्रीज होती हो जाती है और प्रिमिटिव स्ट्रिक छोटी होती जाती है। यहाँ पे डायग्राम के थ्रू समझाया गया है।
और ये लास्ट में जो नोटोकॉर्ड का स्ट्रक्चर कैसे हो बनता है उसको यहाँ पे दिखाया गया है। तो डायग्राम आप लोग बनाएंगे। फिर सेकंड देखते हैं न्यूरोजेनेसिस। फॉर्मेशन ऑफ न्यूरॉन या स्पाइनल कॉर्ड का फॉर्मेशन न्यूरोजेनेसिस कहलाता है। गैस्ट्रुलेशन के बाद एक्टोडर्म के लिए नोटोकॉर्ड फॉर्मेशन होता है। नोटोकॉर्ड सिग्नल्स निकालता है जिसे यू कैल्टर कहते हैं, और ये सिग्नल्स नर्वस सिस्टम फॉर्मेशन में भाग लेते हैं। इस सिग्नल के कारण एक्टोडर्म की दीवार फ्लैट हो जाती है। फ्लैट हुआ भाग अंदर धंसने लगती है जिसे इन्वेजिनेशन कहते हैं और न्यूरल ग्रूव बनाती है। उसके पश्चात एक्टोडर्म की दीवार फ्यूज होकर न्यूरल ट्यूब का फॉर्मेशन करती है। यह न्यूरल ट्यूब फैल कर जाती है जिसका पोस्टीरियर ब्रेन बनाता है। पोस्टीरियर भाग स्पाइनल कॉर्ड बनाता है। यहाँ पे एक्टोडर्म है वो नोटोकॉर्ड को दिखाया गया है। उसके बाद इन्वेजिनेशन होता है इसमें, फिर न्यूरल ग्रूव बन जाता है, न्यूरल ट्यूब, न्यूरल ग्रूव से फिर न्यूरल ट्यूब और उसके बाद स्पाइनल कॉर्ड, ब्रेन, ये सब का फॉर्मेशन होता है। फिर है मीजोजेनेसिस। तो इस प्रोसेस में मेसोडर्म की लेयर थ्री ब्लॉक में डिवाइड हो जाती है। First block epimere, second block mesomere तथा थर्ड ब्लॉक को हाइपोमियर कहते हैं। इसके अगले स्टेप में इपीमियर वाला ब्लॉक फिर से थ्री भाग में डिवाइड हो जाता है, myotome, dermatome and sclerotome. Myotome, myotome से बॉडी मसल फॉर्म होते हैं, डर्मेटोटोन से डर्मिस एपिडर्मिस बनता है और स्क्लेरोटोन से बॉडी स्केलेटन बनता है। फिर है मीजोमियर। यह part excretory organ, excretory duct, muscular part of gonads and genital duct, adrenal cortex, इन सब का फॉर्मेशन करता है। फिर है हाइपोमियर। इससे heart, bone marrow, blood cells, blood vessel, smooth muscle and इन सब का फॉर्मेशन होता है। फिर है हाइड्रोमियर। टू पार्ट में स्प्लिट होकर मेसोडर्म बनाती है, जिसके ऊपर के भाग को सोमैटिक मेसोडर्म तथा इनर पार्ट को स्प्लेमेट्रिक मेसोडर्म कहते हैं, जिसके अंदर सिलोम का फॉर्मेशन होता है। तो डायग्राम आप लोग बनाएंगे। इसके बाद डायग्राम है। फिर लास्ट है एंटेरोजेनेसिस। इसे एलिमेंट्री कैनाल का फॉर्मेशन होता है। जो एंटेरोजेनेसिस होता है उससे एलिमेंट्री कैनाल का फॉर्मेशन होता है। इसके बाद कंक्लूजन है और उसके बाद है रेफरेंस। तो कंक्लूजन आप लोग खुद से बना लीजिएगा, इसमें कंक्लूजन ऐड नहीं कर पाई हूँ, तो कंक्लूजन खुद से बना लीजिएगा और रेफरेंस भी खुद से लिख लीजिएगा। तो अगर नोट्स हेल्पफुल लगा हो तो please like, share and subscribe and thank you for watching.